हाँ तो मेरे प्यारे सभी साथियों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा टेन का मैथमेटिक्स का सेट नंबर फोर, ठीक है। इसमें आपका टोटल प्रश्न रहेंगे चालीस और इसके लिए आपको प्रत्येक प्रश्न एक एक मार्क्स का होगा, जिसमें आपको चालीस प्रश्न के लिए चालीस पूर्णांक दिए जाएँगे और इसमें आपका कुल समय जो है वो डेढ़ घंटे का रहेगा। और हाँ साथियों, इस टोटल चालीस प्रश्नों में से आप जिस भी प्रश्न का अगर कोई गलत उत्तर देते भी हैं तो इसमें आपका नेगेटिव मार्क्स नहीं कटेगा, इसका एक बेनिफिट है, ठीक है। तो चलिए इस सेशन का आज का पहला प्रश्न जो है हमारा मैथ सेट क्वेश्चन जो है फोर्थ का पहला क्वेश्चन है, 135 का भाज गुणनखंड क्या हो जाएगा। 135 का जब आप कीजिएगा तीन से चार बार में ये आपका पंद्रह और फिर ये आपका पाँच बार में, ठीक है। तो देख लीजिए ना इस क्वेश्चन का जो है आपका थ्री गुना थ्री गुना थ्री और गुने फाइव ये दिया है, तो ये हमारा ऑप्शन कितने में है, ऑप्शन नंबर सी में है, ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स बोल रहा है कि छब्बीस और इक्यानवे का, ठीक है, क्या कह रहा है, छब्बीस और इक्यानवे का एलसीएम निकालना है। एलसीएम दिया हुआ है तेरह और इक्यानवे और छब्बीस का क्या करना है, निकालना है एलसीएम। तो इसको छब्बीस गुने इक्यानवे कीजिए और इसको तेरह से सिंपली डिवाइड कर दीजिए, आपका दो आ गया, इतना दो गुने इक्यानवे आपका एक सौ बिरासी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड थर्ड क्या कह रहा है कि नाइन्टी सिक्स, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहा है नाइन्टी सिक्स और चार सौ चार का जो है एचसीएफ क्या हो जाएगा, तो यहाँ से हमारा बिल्कुल ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा लंबा बनेगा तो वीडियो में बने रहिएगा। तीन बार जाएगा, तीन सौ चौरासी हमारा जाएगा, यहाँ पे आएगा आपका बीस और इस बीस से छियानवे को क्या करना है, डिवाइड कर देना है। बीस से छियानवे को कितने बार में जाएगा, चार बार में अस्सी, अब आ रहा सोलह, इस सोलह से क्या करना है, बीस को डिवाइड करना है, एक बार में आपका आ जाएगा चार और फिर इस चार से जो है इस बीस को कर देना है डिवाइड, तो कितने में पाँच बार में बीस कट गया, यानी कि चार से पूरा पूरी कट गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का कट हो जाएगा क्वेश्चन थर्ड का। अब question number four, question number four क्या कह रहा है कि धनात्मक समपूर्णांक निम्न में से किस रूप में होता है, तो ये हमारा टू क्यू के रूप में होगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये ऑलरेडी हमारा गलत दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो है ये हमारा गलत दिया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं क्या कह रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यदि शून्यकों के योगफल तथा गुणनफल क्रमशः चार और एक हो तो द्विघात बहुपद ज्ञात करें। इसमें आपका क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा जो है माइनस बी बाई ए का मान दिया हुआ है चार और अल्फा गुने बीटा बराबर सी बाई ए का वैल्यू दिया हुआ है एक, तो यहाँ से माइनस फोर यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें देखने का देखने का है कि ये एक्स एक्सिस को देखने का रहता है कि कितने ग्राफ को जो है एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो ये हमारे ग्राफ एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है कि समीकरण two x plus three y plus four equal to zero है तथा six x plus nine y plus eleven equal to zero है, तो कौन सा हल होगा। इसमें आप देखिएगा, इसको सॉल्व कीजिएगा दोनों इक्वेशन को ना, तो ये आपका आ जाएगा A one by A two बराबर B one by B two आएगा, लेकिन ये जो आपका तीसरा स्टेप है ना ये बराबर नहीं आएगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन का हो जाएगा कोई हल नहीं होगा। ए वन का वैल्यू टू है, बी वन का थ्री है और सी वन का आपका हो जाएगा फोर, यहाँ से ए टू का सिक्स ये और बी टू का नाइन हो जाएगा और सी टू का इलेवन हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका इस कंडीशन में कुछ आएगा, यानी कि ऑप्शन ये समांतर हो जाएगा, तो कोई हल नहीं होगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है। इसमें कह रहा है कि रेखाएँ two x plus three y equal to five तथा four x plus six y equal to fifteen का क्या होगा। ये क्वेश्चन भी बिल्कुल उसी तरह का है। A one by A two हमारा कितना हो जाएगा, दो बटा चार यानी कि एक बटा दो आ जाएगा। फिर B one by B two तीन बटा छः, यहाँ से भी हमारा एक बटा दो आ जाएगा। But C one by C two जो है पाँच बटा पंद्रह, एक बटा तीन आएगा इसमें, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, समांतर रेखा हो जाएगा, कोई हल नहीं, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है कि रैखिक समीकरण युग्म, रैखिक समीकरण युग्म x equal to ए और x equal to be का ग्राफिक निरूपण क्या होगा, ये संपाती रेखा हो जाएगा, ऑप्शन बी कट हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि यदि three x plus four, three x plus y equal to fourteen तथा two x minus y equal to one हो तो वाई का मान ज्ञात करते हैं। यहाँ से वाई का मान जो है थ्री एक्स प्लस वाई बराबर फोर्टीन हो जाएगा और two x minus y equal to one, यहाँ से ये वाई वाई कट जाएगा, ये आपका हो जाएगा फाइव एक्स, उधर हो जाएगा पंद्रह, तो यहाँ से कट जाएगा तो तीन आ जाएगा, एक्स का मान तीन आ जाएगा। और जब इस इक्वेशन में पुट कर देंगे ना एक्स का मान तो हमारा आ जाएगा कितना, three into three plus y equal to fourteen. इधर नौ हो जाएगा, उधर जाके चौदह में नौ घट जाएगा तो पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा इसका आ जाएगा डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, दो चर वाले रैखिक समीकरण, दो चर वाले रैखिक समीकरण A x plus b y plus C का हल कितना होता है, इसका अनंत हल हो जाएगा। क्वेश्चन डी सही हो जाएगा ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है कि एक्स प्लस वाई बराबर चौदह और एक्स माइनस वाई बराबर चौदह का हल क्या होगा। तो इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कितना आंसर आ रहा है हमारा, चौदह और एक्स माइनस वाई बराबर चार, यहाँ से कट जाएगा, ये बचेगा आपका टू एक्स, उधर बच जाएगा अट्ठारह, यहाँ से आपका आ जाएगा नौ, एक्स की वैल्यू नौ आ जाएगी, यानी कि पूरे सॉल्व नहीं करना है, ये आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इसका। और ऑप्शन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है कि द्विघात समीकरण का मानक रूप जो होता है वो हमारा ये हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है कि द्विघात समीकरण इतना के लिए मूल वास्तविक एवं समान हो तो मूल ज्ञात करना है। मूल का फॉर्मूला होता है minus b by two a, कब, जब डी का वैल्यू ये हो जाता है, जब डी बराबर जीरो हो, दो समान वास्तविक मूल हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं क्या कह रहा है कि द्विघात समीकरण nine x square minus six x plus one equal to zero का विविधकर ज्ञात करना है। विविधकर का फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four a c होता है हमारा। तो बी का वैल्यू माइनस सिक्स दिया हुआ है, इसको सॉल्व करते हैं, फोर ए का वैल्यू नाइन और सी का वैल्यू वन, तो यहाँ से आपका हो जाएगा thirty six minus thirty six बराबर जीरो, और जीरो हमारा ऑप्शन नंबर दिया हुआ है सी में, अतः सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखते हैं क्या कह रहा है कि निम्न में द्विघात, निम्न में द्विघाती सूत्र कौन है। तो द्विघाती सूत्र जो होता है हमारा हो जाता है minus b alpha beta root का डी बाई टू ए, ये हमारा द्विघाती सूत्र हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन कह रहा है कि यदि two x square plus k x plus three बराबर जीरो का मूल समान हो तो के का मान ज्ञात करें। के का जो मान होगा वो क्या होगा, जब डी इक्वल टू जीरो होता है यानी कि b square minus four a c का वैल्यू जीरो के बराबर, तो बी का वैल्यू यहाँ पे के स्क्वायर हो जाएगा minus four into two into three, तो यहाँ हो जाएगा चौबीस, के स्क्वायर माइनस चौबीस, तो के बराबर क्या हो जाएगा, उधर जाके चौबीस हो जाएगा और रूट हो जाएगा, यानी कि टू रूट सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है साथियों, जबकि आंसर में नहीं दिया हुआ है तो आप नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि b square minus four a c बराबर जीरो हो तो क्या होगा, इसके लिए बराबर और वास्तविक मूल हो जाएगा। ठीक है, जब डी का वैल्यू जीरो होता है तो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है द्विघात समीकरणों x square minus x minus six बराबर जीरो के मूल होंगे, इसका कौन सा मूल हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, यानी कि माइनस जो है हमारा माइनस टू होगा दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे आंसर गलत है, माइनस टू होगा और ये थ्री होगा। ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिएगा मूल का फॉर्मूला लागू करके। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है कि ए पी दो कॉमा छः कॉमा दस कॉमा चार का सार्वंतर क्या होगा। सार्वंतर जो होता है डायरेक्ट डी बराबर निकालना है क्या, छः में दो घटा देंगे हमारा तो चार आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है कि ए पी तीन कॉमा आठ कॉमा तेरह आठ डॉट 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 अठहत्तर में कौन सा पद, कितना पद है। ठीक है, तो पद निकालने के फॉर्मूला ए एन इक्वल होता है a plus n minus one into d, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ से हम वैल्यू बैठा देंगे कितना, ए का वैल्यू रख देंगे थ्री, देखिए ए का वैल्यू रख दें यहाँ पे इधर अठहत्तर लिख देंगे, यहाँ पे थ्री लिख देंगे और एन माइनस वन डी कितना हो जाएगा, आठ में आप, आठ में आप थ्री घटा दीजिएगा तो आएगा आपका फाइव, ये हमारा कॉमन डिफरेंस निकल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे फाइव लिखिए, ये थ्री इधर आएगा माइनस हो जाएगा तो पचहत्तर हो जाएगा और पाँच इधर आके गुना है तो डिवाइड हो जाएगा, कितना हो जाएगा पंद्रह और माइनस वन यहाँ पे है, इधर आकर प्लस हो जाएगा, यानी कि हमारा एन बराबर निकल जाएगा सोलह। तो इस एपी में कितने पद हैं टोटल जाके आपका सोलह पद रहेगा। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा है कि दस और दो सौ पचास के बीच में चार के कितने गुणज हैं, तो चार का पहला गुणज यानी कि चार का टेबल में दस और दो सौ पचास के बीच में जो चार से डिवाइड होगा वो सबसे पहला संख्या होगा बारह, चार से कटेगा, फिर सोलह कटेगा, इसी तरह डॉट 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 दो सौ अड़तालीस लास्ट संख्या होगा हमारा जो चार सौ से कटने वाला है चार से। ठीक है, तो चार से कटेगा तो आपका यहाँ से डी जो है बारह में चार जोड़ा सोलह आएगा तो डी आपका चार निकल जाएगा, कॉमन डिफरेंस चार निकल जाएगा, पहला पद बारह हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो है इस फॉर्मूला को लागू करके सॉल्व करेंगे, a n equal to a plus n minus one into d, इसको लागू कर देंगे और आपका यहाँ पे दो सौ देखिए दो सौ अड़तालीस लिखिए दो सौ अड़तालीस बराबर उधर हो जाएगा कितना आपका दिया हुआ है बारह हो जाएगा पहला पद, एन माइनस वन हो जाएगा और यहाँ पे चार हो जाएगा। इसको घटाइएगा इधर तो आएगा दो सौ छत्तीस और तीन से काटिएगा तो चार पंचे बीस, चार नौ छत्तीस और इधर से एक आके प्लस हो जाएगा, यानी कि साठ। टोटल कितना होगा, साठ होगा। तो इसका ऑप्शन कितना हो जाएगा हमारा, बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं क्या कह रहा है। ट्वेंटी फोर जो है प्रथम पद ए और अंतिम पद वाली एपी के लिए अन्य पदों का योग, ये सारे फॉर्मूले यहाँ पे गलत दिए हुए हैं। एस एन इक्वल टू हो जाएगा आपका N by two A plus L हो जाएगा, ठीक है साथियों, ये करेक्ट हो जाएगा आपका। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है ये हमारा दो ट्रायंगल दिया हुआ है इस प्रकार, एक ए है, बी है, सी है और यहाँ पे पी क्यू आर मानिए या डी डी ई एफ मानिए, ठीक है। ये देखिए दो यहाँ पे आपका चार दिया हुआ है और यहाँ पे आपका चार, यहाँ पे तीन, फिर ये आपका छः दिया हुआ है, यहाँ पे दो दिया हुआ है और यहाँ पे ये पाँच दिया है या ढाई दिया हुआ है, ठीक है। तो ये सभी जो है एक दूसरे का क्या है, आधा है, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा हमारा, ये हमारा मेरा ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट हो जाएगा, एस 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 समरूपता कसौटी से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सी आकृति समरूप नहीं है। तो सभी सर्कल जो होता है वृत्त समरूप होते हैं, सभी वर्ग भी समरूप होते हैं, सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। तो यहाँ हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या कह रहा है कि हमारा इस तरह का फिगर दिया हुआ है, ये डी ई पैरेलल है हमारा, ए बी सी त्रिभुज दिया हुआ है, डी ई समांतर है, ई सी का वैल्यू दिया हुआ वन, यहाँ बी डी दिया हुआ है डेढ़ दिया हुआ है और यह तीन दिया हुआ है। तो ये सभी को काटेंगे ना थेल्स पर में लागू करके, तो हमारा ऑप्शन जो है ये दो आंसर सही करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट बोल रहा है कि त्रिभुज ए बी सी और P Q R, A B C P R Q, A B बराबर तीस दिया है, बी बराबर सत्तर दिया हुआ है, इसका दो ट्रायंगल इस तरह खींचा जाएगा, ए बी सी और पी क्यू आर, ये आपका दिया है तीस डिग्री, ये आपका सत्तर डिग्री, ये आपका अस्सी डिग्री दिया है, ठीक है। तो क्यू का मान, ये कौन का मान पूछ रहा है, पी क्यू आर, तो ये कौन है कितना, ये सत्तर है, तो ये भी आपका कितना हो जाएगा सत्तर। ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए question twenty twenty nine number देखते हैं। बोल रहा है ए बी सी और बी डी ई दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार हैं कि डी भुजा बी सी का मध्य बिंदु है। ए यहाँ से ले लेते हैं ए चलिए साथियों, ए होगा बी और सी, यहाँ पे बोले डी ई एफ, ये जो है बी सी का आधा है, यानी कि ये टू है तो ये वन हो जाएगा। इसका आंसर जो है हमारा कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या कह रहा है कि दस मीटर लंबी एक सीढ़ी एक दीवार पर टिकाने पर, भूमि पर टिकाने से आठ मीटर ऊंचाई पर स्थित एक खिड़की तक पहुंचती है। दीवार दीवार के आधार से सीढ़ी के निचले सिरे की दूरी क्या आती है। ये कोई लेडर है, सीढ़ी है, और ये आपका दीवार है। यहाँ से यहाँ ये सीढ़ी यानी कि दस मीटर सीढ़ी है, ये दीवार है आठ, ये दूरी निकालना है हमको ए बी सी। ठीक है, तो थैल्स पाइथागोरस पर में लगा देंगे तो कर्ण स्क्वायर ये लंब होगा, ये आपका आधार होगा। तो आधार निकालने के लिए क्या करते हैं, दस का स्क्वायर, देखिए दस का स्क्वायर में आठ का स्क्वायर घटा देंगे और रूट चढ़ा देंगे। दस का हो जाएगा आपका एक सौ और यहाँ पे आपका चौंसठ हो जाएगा, घट के कितना आ जाएगा, रूट का छत्तीस आ जाएगा, और छत्तीस का जो होता है वो हमारा छः होता है। तो ऑप्शन नंबर कितना करेक्ट हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या कह रहा है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी में ए सी बराबर बी सी है, यदि ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर है हो तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। इसमें आप एक ट्रायंगल खींचिए, ए दीजिए यहाँ पे सी और बी दिया है, ए बी का स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर, मतलब है कि A C square plus A C square, ये दोनों साइड बराबर है, तो आपका क्या हो जाएगा, पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा, एंगल सी है नाइन्टी डिग्री हो जाएगा, angle C, correct answer option C हो जाएगा। क्वेश्चन थर्टी टू क्या कह रहा है साथियों कि वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को क्या कहते हैं। ये कोई सर्कल है हमारा, यहाँ से ये उभयनिष्ठ बिंदु तथा स्पर्श रेखा है, इसे क्या कहते हैं, स्पर्श बिंदु कहेंगे। क्या कहेंगे, स्पर्श बिंदु। तो ये हमारा ऑप्शन कितना सही हो जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। यदि किसी वृत्त की दो समांतर स्पर्श रेखाओं के बीच कोई दस सेंटीमीटर है तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। देखिए साथियों इस क्वेश्चन को बारीकी समझते हैं। ये हमारा कोई टेंजेंट लाइन इधर से और यहाँ से है, ठीक है, तो ये इसके बीच की दूरी जो है दस दिया हुआ है। तो ये क्या होता है, वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा और जो केंद्र से होकर गुजरे उसे डायमीटर कहते हैं। तो ये दस दिया है तो पूरा डायमीटर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो डायमीटर का आधा रेडियस होता है हमारा, तो दस बाई टू हो जाएगा, यानी कि पाँच आपका आंसर हो गया त्रिज्या, जो कि हमारा ऑप्शन बी में दिया हुआ है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Question number thirty three, question number thirty three क्या कह रहा है? क्वेश्चन थर्टी थ्री हमारा हो गया करेक्ट। थर्टी फोर क्या कह रहा है कि ओ केंद्र वाले वृत्त में पी टी तथा टी क्यू की दो स्पर्श रेखाएँ इस प्रकार के पी ओ क्यू। देखिए साथियों आपका एक सर्कल दिया हुआ है, इस तरह का दिया हुआ है, ये केंद्र से मिला दिए हैं, इस तरह दिया हुआ है हमारा, ये नब्बे डिग्री हो जाएगा। चलिए फिर से फिगर खींच के बनाते हैं, आपको दिखाते हैं। इस तरह दिया है, ये आपका नाइन्टी डिग्री। देखिए वृत्त की स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु जाने वाली त्रिज्या क्या होता है, एक दूसरे पर लंब होता है। ये नाइन्टी होगा, ये भी नाइन्टी होगा, और ये कोण हमारा ओ है, अस्सी डिग्री दिया हुआ है, ये पी है, ये टी है, ये क्यू है, तो ये कोण निकालना हमें, ठीक है। तो देखिए चतुर्भुज के चारों कोणों के योग हमारा कितना होता है, तीन सौ साठ होता है। तो angle P plus angle O plus angle Q plus angle T, तो ये आपका नब्बे डिग्री और नब्बे डिग्री जोड़ देंगे कितना, एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री और ये अस्सी डिग्री, यानी कि तीनों नब्बे नब्बे और एक अस्सी आपका हो जाएगा तीन सौ साठ डिग्री में माइनस कर देंगे दो सौ साठ डिग्री, आपका आ जाएगा हंड्रेड डिग्री। तो हमारा हंड्रेड डिग्री किस ऑप्शन में दिया हुआ है, डी में, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का answer. Question number thirty five क्या कह रहा है कि स्पर्श बिंदु पर खींची गई त्रिज्या उस पर क्या होती है, लंब होती है, ठीक है। ये देखिए हमारा स्पर्श बिंदु है, ये इस पर त्रिज्या खींचा गया तो ये क्या होता है, आपस में लंब होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स क्या कह रहा है, आर त्रिज्या वाले वृत्त के उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण पी है। तो पी बाय थीटा तीन सौ साठ डिग्री हो जाएगा into pi r square, pi r square, ये हो गया त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, पी बटा तीन सौ साठ degree into pi r square. Question number thirty seven, वृत्त के केंद्र से किसी बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? वृत्त का ये केंद्र है और ये दूरी, ये क्या कहलाता है, त्रिज्या कहलाता है, ठीक है। क्वेश्चन थर्टी एट क्या कह रहा है कि एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई चौदह सेंटीमीटर है, इस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात करें। देखिए दोस्तों एक यहाँ पे आपका घड़ी है, तो घड़ी एक घंटा क्या करता है, पूरे घूमता है एक सर्कल, तो यानी कि तीन सौ साठ डिग्री घूमता है। तो एक मिनट में कितना कोण बनाएगा, साठ से डिवाइड कर देंगे तो आपका छः डिग्री का कोण बनेगा। तो पाँच मिनट में कितना बनेगा, जाहिर सी बात है कि छः डिग्री को तो गुना कर देंगे पाँच से तो तीस डिग्री कोण बनेगा पाँच मिनट में, ठीक है। तो ये त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल और आर हमारा चौदह हो जाएगा। तो क्या होता है, थीटा आपका थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री इंटू पाई आर स्क्वायर, तो बाईस बटा सात हो जाएगा, और आर का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ छियानवे होता है ना। तो देखिए यहाँ से हो जाएगा आपका यहाँ से आंसर हो जाएगा चौदह इंटू चौदह, सात दूनी चौदह, छत्तीस, फिर चार तिया बारह, दो से काट देंगे कट जाएगा, कितना आ गया हमारा एक सौ चौवन बटा तीन इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है साथियों, जो कि ऑप्शन ए में एक सौ चौवन बटा तीन होगा। ठीक है, ये सही हो जाएगा, यहाँ तीन मिसिंग है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या कह रहा है कि केंद्रीय कोण आर और त्रिज्या, केंद्रीय कोण और आर त्रिज्या वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, इसका हो जाएगा तीन सौ साठ थीटा बट्टा तीन सौ साठ degree into pi r square. त्रिज्यखंड का फॉर्मूला ही पूछ लिया गया। ठीक है, और हमारा क्वेश्चन नंबर लास्ट है, इसका क्या कह रहा है कि त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर साठ डिग्री कोण अंतरित करती है, तो चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल साठ डिग्री बट्टा तीन सौ साठ डिग्री, टू पाई का वैल्यू बाईस बटा सात रखिए और हमारा आर दिया है इक्कीस इंटू इक्कीस इंटू इक्कीस, यहाँ से काटिए सात दिया इक्कीस और ये कितना हो जाएगा छः डिग्री हो जाएगा। इसको काटिएगा दो तिया छः, दो, दो तिया छः, तो ये आपका ग्यारह हो जाएगा। और यहाँ से काटिएगा तो सात में तीन कट गया तो सात तिया इक्कीस, दो सौ इकतीस डिग्री हमारा यहाँ इकतीस हो जाएगा करेक्ट आंसर, जो कि ऑप्शन हमारा सी नंबर में दिया हुआ है। और हाँ दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, शेयर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। ठीक है, हमें आपका फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। और हाँ, आप लोग बताइएगा ज़रूर कि आप लोगों को और किस टॉपिक पे वीडियो।